नमस्कार दोस्तों, आज हम किसी दवाई के बारे में नहीं बात करेंगे और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मर्दों के लिए है, क्योंकि जो प्रोडक्ट मैं बताने वाला हूँ वो सिर्फ जेंट्स ही इस्तेमाल कर सकते हैं और उन्हीं के लिए ये स्पेशल तौर पे बनाए गए हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास है पूरी रेंज है जो कि Badman के नाम से है और ये आती है Divisa कंपनी वालों की, जिनकी ये रूप मंत्रा क्रीम वगैरह आती है ना, रूप मंत्रा एक्ने जेल वगैरह और एलोवेरा जेल का मैंने कुछ दिन पहले अभी रिव्यू भी किया था, तो उसी कंपनी की आती है, Divisa कंपनी की। और चलो मैं एक एक करके बता देता हूँ। और ये नॉर्मली यूज़ होने वाले प्रोडक्ट हैं, जैसे कि साबुन, क्रीम और परफ्यूम और फेस वॉश, शेविंग क्रीम, ये मतलब रोज़ाना यूज़ होने वाली चीज़ें हैं। तो वही कंपनी वालों ने बनाए हैं। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट हैं, मैंने खुद यूज़ किए हैं पहले, तो मैं इन सभी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो सबसे पहले देखते हैं सोप के बारे में। ये साबुन आता है इनका Badman, जैसा कि आप देख रहे हैं लोगो है इस पर, और saffron soap, premium saffron soap है ये, और डेढ़ सौ ग्राम का होता है। और इसका एमआरपी कुछ है ढाई सौ रुपये का है, काफ़ी कॉस्टली है नॉर्मल साबुन से, लेकिन ये स्पेशल तौर पे बनाया गया है। कुछ इसमें जो ख़ास बातें हैं वो भी मैं बताने वाला हूँ। जैसे कि इस साबुन से नहाने से स्किन बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट रहती है और शरीर पे कहीं पर भी छोटी मोटी फुंसियाँ वगैरह नहीं होती हैं और खुजली वगैरह भी नहीं होती है। साथ ही साथ एक्ने वगैरह भी नहीं होने देता है यह साबुन। और फेयरनेस स्पेशल तौर पे ये साबुन के साबुन को यूज़ किया जाता है फेयर फेयरनेस के लिए, यानी कि रंग साफ़ करने के लिए। जैसे कि जिन पुरुषों का रंग बहुत ज़्यादा सांवला है और तो उनके लिए ये स्पेशल तौर पे बनाया गया है। ये स्किन को ग्लो करता है और बहुत ही बढ़िया इसकी फ्रेगनेंस होती है। और और कुछ इस प्रकार से ये साबुन होता है, जैसा कि पेयर्स साबुन देखने में लगता है ना, वैसे ही कुछ है। और ढाई सौ रुपये का साबुन है तो दोस्तों कुछ ना कुछ तो इसमें बात होगी, ठीक है। और चलिए दूसरा प्रोडक्ट देख लेते हैं। ये है क्रीम है इनकी, टी ट्री इसमें डाला गया है और क्लिनजिंग, नर्शिंग, मॉइस्चराइज है ये क्रीम, यानी कि फेस के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये फेस पे छोटे मोटे दाग धब्बे जो होते हैं उनको ठीक कर देता है और साथ में रेडनेस होती है, एक्ने पिंपल्स होते हैं जो पुरुषों को, वो भी बिल्कुल सही कर देती है ये क्रीम। और इन्फ्लेमेशन, दर्द, स्वेलिंग है अगर चेहरे पे, फोड़ा फुंसी है अगर, तो उसको भी ये क्रीम सही रखती है। बिल्कुल भी फेस के ऊपर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने देती है। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं बिल्कुल ही आयुर्वेदिक है, जैसा कि आप देख रहे हैं। आ, कुछ इसमें डाला गया है आर्गन और एथाइल एस्कॉर्बिक एसिड, तो पूरी तरह से आयुर्वेदिक तो नहीं मैं कह सकता हूँ, ठीक है। तो ये क्रीम है, सुबह शाम लगानी होती है, ठीक है। और ये साबुन भी आप सुबह शाम भी इसको लगा सकते हैं, नहीं तो दिन में एक बार भी लगा सकते हैं। और ये बहुत ही बढ़िया इसका मिस्ट स्प्रे है ये Badman का ही, यानी कि जो परफ्यूम है ये बहुत ही बढ़िया इसकी फ्रेगनेंस है। और ये चार सौ रुपये का इसका एमआरपी है, ठीक है, सौ एम एल की बॉटल का। इस क्रीम का भी मैं दिखा देता हूँ आपको, शायद इसमें दिखाया नहीं था। सात सौ रुपये का है ये क्रीम, ठीक है, पच्चीस ग्राम की है, बहुत ही महंगी है मेरे ख्याल से तो। तो जिनको जिन पुरुषों को चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं, फिंसियाँ रहती हैं, एक्ने पिंपल्स है, वो इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और ये इसका स्प्रे है, यानी कि परफ्यूम है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से इसकी बॉटल होती है, बहुत ही बढ़िया इसकी फ्रेगनेंस है। तो <clears throat> अगला प्रोडक्ट देखते हैं, वो है इसका चारकोल फेस वॉश है ये। ये ब्लैक हेड्स जो हो जाते हैं चेहरे के ऊपर, ठीक है, और वाइट हेड्स होते हैं, ऑयल फ्री स्किन कर देती है, कर देता है ये फेस वॉश। जिनकी ऑयली स्किन होती है जिन पुरुषों की, उनके लिए बहुत बढ़िया है। और फेयरनेस के लिए है, रंग साफ़ करता है ये फेस वॉश, और क्रीम भी रंग साफ़ करती है। और ये है इसका charcoal shaving cream, shaving cream में भी चारकोल डाल दिया, बताओ। और इसका एमआरपी भी साढ़े तीन सौ रुपये है। मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ क्योंकि एक साथ कर रहा हूँ ना सबका, ठीक है। तो इसका इसका ढाई सौ रुपये है शेविंग क्रीम का, बढ़िया है, अच्छा है। और Divisa वालों का है, Badman के नाम से निकाला है इन्होंने ये प्रोडक्ट, और काफ़ी अच्छे हैं। एक बार पहले भी मैं यूज़ कर चुका हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे थे, तो मैंने सोचा चलो फिर अभी आए हैं ये, तो मैंने सोचा चलो इसका रिव्यू कर देता हूँ, आपको भी बता देता हूँ। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि चेहरे के ऊपर एक्ने पिंपल्स हैं, रंग साफ़ करना है और ऑयली स्किन रहती है आपकी, ठीक है, तो आप इन प्रोडक्ट्स को यूज़ कर सकते हो। और ये साथ में शेविंग क्रीम भी है, अच्छी है, और इससे भी चेहरे के ऊपर दाग धब्बे नहीं रहते हैं और कट अट जाता है अगर शेविंग करते समय तो कवर कर लेता है।
ऐसा कुछ, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो एक बार ज़रूर कर सकते हैं। आपको ये पास के ही कॉस्मेटिक शॉप्स पे मिल जाएंगी। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।